गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, चलिए आपको बताते हैं कि टैली में आप Invoice बिल कैसे बनाइएगा। ठीक है, अगर आप किसी भी प्रकार के काम को करते हैं, जैसे आप अगर मॉल में काम करते हैं, दुकान में काम करते हैं, किसी प्रकार के काम को करते हैं, तो आप Invoice कैसे बनाइएगा, बिल कैसे तैयार करिएगा, उसके बारे में आपको बताते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले आपको टैली स्टार्ट करना पड़ेगा। तो टैली लिखिएगा और यहाँ से ओपन करिएगा tally prime. Tally prime open करने के बाद जैसे ही tally Prime आपका ओपन हो जाता है, देखिए tally Prime ओपन हो रहा है। जब तक tally Prime होता है ओपन, तब तक आपको हम कुछ कुछ बता देते हैं। देखिए क्या हम बताने वाले हैं। देखिए सबसे पहले आप समझिए कि एक होता है आपका supplier, एक होता है supplier, ठीक है, एक होता है supplier, ठीक है, और एक होता है आपका buyer। क्या होता है? buyer। Supplier का मतलब होता है कि जो सामान सप्लाई करता है उसको supplier बोलते हैं, और जो सामान बेचता है, जो सामान खरीदता है उसको हम लोग buyer बोलते हैं। ठीक है, जो सामान, जैसे मेरा तो किराना स्टोर का दुकान है, मेरा एक किराना स्टोर का दुकान है, तो हम लेने के लिए गए चावल, तो जिससे हम चावल खरीदेंगे वो मेरे लिए हुआ supplier. हम क्या एक शॉपकीपर है। और उसके बाद मान के चलिए कि आप हमारे पास से चावल खरीदने के लिए आए, तो आप मेरे लिए हो गए ग्राहक। क्या हो गए? ग्राहक। तो आप जब आप सामान हमसे खरीदिएगा, आपसे क्या मांगिएगा? बिल। क्या मांगिएगा? बिल। उसी को बोलते हैं बिल Invoice. क्या बोलते हैं? Bill invoice. तो कैसे टैली में बिल Invoice बनाया जाता है वही हम आपको बताएंगे। तो यहाँ से देखिए मैंने टैली चालू कर दिया और यहाँ से लिखा हुआ है वर्क इन एजुकेशनल मोड, यहाँ पर क्लिक कर दीजिएगा। अब यहाँ पर सबसे पहले हम लोग कंपनी बनाएंगे, तो इसके लिए हम लोग कंपनी में जाएंगे और देखिए यहाँ लिखा हुआ क्रिएट पर चल जाएंगे और यहाँ पर हम लोग कंपनी बनाएंगे। सबसे पहले कंपनी का नाम लिखेंगे the future tracks private limited. ठीक है, यहाँ पर दे देंगे सिटी सेंटर धनबाद, फिर यहाँ पर दे देंगे झारखंड, यहाँ पर pin code 826001, telephone number कुछ भी डाल देते हैं, ऐसे ही मोबाइल नंबर कुछ भी डाल देते हैं, फैक्स नंबर कुछ भी डाल देते हैं, ईमेल आईडी हम डाल देते हैं सही से। ठीक है, ये मेरा ईमेल आईडी है www.thefuturetrack.in।
यहाँ पर फ्रॉम बिगनिंग ईयर और फाइनेंशियल और बिगनिंग ईयर दोनों सेम होता है, इसलिए एक्सेप्ट कर लेंगे। अब हम लोग को यहाँ पर कुछ भी अभी नहीं करना है क्योंकि हम लोग सिंपल Invoice बना रहे हैं। यहाँ पर से जीएसटी भी है, जीएसटी को हम लोग अभी नो कर देंगे क्योंकि हम सिंपल Invoice बना रहे हैं, ठीक है। और यहाँ से हम लोग एक्सेप्ट कर लेंगे। एक्सेप्ट करने के बाद देखिए क्रिएट लिखा हुआ है, क्रिएट में आइएगा। अब देखिए यहाँ पर लेजर लिखा हुआ है, लेजर में आइएगा और जो व्यक्ति सामान खरीदेगा और जिससे आप खरीदिएगा, हम दोनों आपको बता दे रहे हैं। जैसे पहले बनाइएगा सप्लायर, सप्लायर का मतलब नाम भी लिख सकते हैं, जैसे राम्स, जैसे लिख देते हैं श्री राम PVT LTD, ये एक दुकान का नाम है। ये आपके लिए महाजन, इसलिए सप्लायर हो जाता है संडी क्रेडिटर। क्या हो जाता है? Sundry creditor. अब यहाँ पर से आपको डिफॉल्ट क्रेडिट पीरियड में 30 डेज लिख देना है। ये रहने वाला, इसका नाम क्या है, है ना, जैसे दे देते हैं एड्रेस हीरापुर धनबाद, है ना, और लंबा एड्रेस है तो लंबा भी डाल सकते हैं, झारखंड, पिन कोड 826001, ठीक है। अगर आप बैंकिंग डिटेल्स को यस करना चाहते हैं तो यस कर दीजिएगा। चेक से लेना है, ट्रांसफ़र करना है, कैसे करना है ले लीजिएगा, और यहाँ से आप एक्सेप्ट कर लीजिएगा पैन कार्ड डालकर। उसके बाद यहाँ पर से ले लीजिएगा आपने सामान खरीदने के लिए लिखा। अब कोई कस्टमर आएगा तो हम कस्टमर का नाम बाद में लिखेंगे, अभी हम लोग इसको स्किप करेंगे और यहाँ से आ जाएंगे हम लोग स्टॉक यूनिट्स ऑफ मेजर में। यूनिट्स ऑफ मेजर का मतलब होता है कि अगर आप चावल खरीदिएगा तो केजी से खरीदिएगा, अगर रोटी आप दाल खरीदिएगा तो केजी से खरीदिएगा, कंप्यूटर खरीदिएगा तो आप पीस से खरीदिएगा। तो हम लोग बना लेते हैं यहाँ पर केजी पीस, उसके बाद बना लेते हैं केजी, और केजी में डेसिमल पॉइंट 3 करना पड़ेगा क्योंकि ऐसा भी कस्टमर आएगा जो आपको चावल 2 किलो 300 ग्राम, 2 किलो 400 ग्राम, आधा किलो लेगा, इसलिए डेसिमल पॉइंट 3 कर दिए। अब यहाँ से स्किप करिएगा। स्किप करने के बाद आप आइएगा यहाँ से स्टॉक आइटम में। अब स्टॉक आइटम में बनाइए, जैसे हमारे पास कंप्यूटर बेचते हैं तो कंप्यूटर ले लेंगे। यहाँ पर हम लोग अभी सिंपल बना रहे हैं इसलिए कुछ नहीं करेंगे, पीस ले लेंगे और एक्सेप्ट कर लेंगे। अब हम लोग स्किप करेंगे और यहाँ से वाउचर में आ जाएंगे, ठीक है। वाउचर में आने के बाद F9 press करेंगे क्योंकि हम लोग को अभी क्या करना है, खरीदना है। क्या करना है, खरीदना है।
ठीक है, तो हम लोग खरीदना है तो इसके लिए हम लोग F9 press करेंगे, यहाँ से F9 press कर दिए और यहाँ पर ले लेंगे परचेज, देखिए लिखा हुआ है परचेज, परचेज ले लिए। और यहाँ से इनवॉइस नंबर देखिए मांग रहा है, खरीदिएगा तो इनवॉइस नंबर भी डाल दिए। यहाँ डेट ले लीजिए, श्री राम प्राइवेट लिमिटेड से खरीद रहे हैं, यहाँ रिसिप्ट नंबर डाल देंगे, यहाँ पर रिसिप्ट डॉक्यूमेंट्स नंबर डाल देंगे, dispatch through van, designation Bokaro, मान के चलिए बोकारो, एज कोरियर नेम कुछ भी दे देते हैं, राम्स कोरियर कुछ भी दे दीजिए, ABC courier कुछ भी है ना। और उसके बाद बिल लैंडिंग नंबर, डेट डाल दीजिएगा, व्हीकल नंबर डाल दीजिएगा और यहाँ से एक्सेप्ट कर लीजिएगा। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है शो मोर और क्रिएट, हम लोग को क्रिएट करना है, एक लेजर बनाना है परचेज का, तो यहाँ पर हम लोग ले लेंगे परचेज, परचेज का हो जाएगा परचेज अकाउंट। ठीक है, अब इसको एक्सेप्ट कर लीजिएगा। अब यहाँ से देखिए आपको खरीदना है तो स्पेस बार प्रेस करिए, यहाँ से ले लीजिएगा कंप्यूटर, और आपने कितना पीस खरीदा, 10 पीस खरीदा, रेट कैसे दिया आपको 2000 रुपये। और यहाँ अगर डिस्काउंट देना चाहते हैं, दे रहा है तो ले लीजिए, नहीं तो एक छोड़िए और इसको एक्सेप्ट कर लीजिए। ठीक है, देखिए यहाँ पर डेट का इशू हो रहा है, तो अगर डेट का इशू होता है तो यह बराबर आपको होगा, क्योंकि आपको एक चीज़ और बता देते हैं, आप जो टैली वर्जन में काम कर रहे हैं वो टैली वर्जन आपका एजुकेशनल है, ठीक है, प्रोफेशनल नहीं है कि जो डेट डालिएगा वो आपका एक्सेप्ट कर लेगा। तो इसके लिए बहुत आसान है, क्या करना, स्किप करिएगा, नहीं तो स्किप करने का भी कोई ज़रूरत नहीं है, आप यहीं से डायरेक्ट कंपनी में आइए और कंपनी आने के बाद आप यहाँ देखिए लिखा हुआ है आपका चेंज, चेंज में आइएगा, इंटर करिएगा, पहले कंपनी चेंज, उसके बाद आप करिएगा सेलेक्ट कंपनी, इंटर करिएगा। उसके बाद आपका कंपनी का नाम क्या है, the future track private limited, इस पर इंटर कर दीजिएगा, स्किप करिए, गड़बड़ा गया ना है, नहीं गड़बड़ा गया, डेटवा जो है ना
तो शुरू से फिर बनाइएगा।
बनाना ही पड़ेगा ना।